hello friends, तो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि phishing क्या है और आप इससे कैसे बच सकते हैं। तो आप ऐसा सोच रहे होंगे phishing मछली वाला phishing की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं जो साइबर क्राइम हो रहे हैं आज के टाइम में, जो इंटरनेट पर fraud हो रहा है, उस phishing के बारे में बात कर रहा हूं। तो आपके साथ जो frauds होते हैं इंटरनेट पर, उसको कहीं ना कहीं phishing का नाम दिया गया है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा जो phishing का शब्द है ये साइबर जो क्रिमिनल्स होते हैं उनके बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब इसमें होता क्या है, इसमें होता ये है कि इस शब्द का या फिर आप कह सकते हैं इस चीज़ का ऐसे यूज़ किया जाता है कि कोई भी आदमी इसमें आसानी से फंस जाता है। अब ये होता ऐसे है कि वो कुछ लिंक्स बनाते हैं या फिर कह सकते हैं आप अटैचमेंट बनाते हैं, उन लिंक्स और अटैचमेंट को आपके ज़रिए वो ईमेल के ज़रिए आपको सेंड करते हैं। वो रैंडमली ऐसा करते हैं, ऐसा फिक्स नहीं होता कि इस दस लोगों को करना है, इन पचास लोगों को करना है। वो रैंडमली किसी भी यूज़र को पकड़ते हैं और उनको वो सेंड कर देते हैं। अब इसके बाद क्या होता है, वो उस लिंक या अटैचमेंट को इतना अट्रैक्टिव बनाते हैं कि आप जो कॉमन यूज़र्स होते हैं वो कहीं ना कहीं उस पर क्लिक कर बैठते हैं। तो जब आप उस पर क्लिक कर देते हैं तो उनके अंदर जो आप कह सकते हैं एक तरीके का वायरस होता है जो कि आपके सिस्टम में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है उस क्लिक उस लिंक पर क्लिक करने के बाद। अब जब वो वायरस इंस्टॉल हो गया तो उसके बाद जो आपका जो डाटा है फ़ोन के अंदर, वो किसी भी टाइप का डाटा हो सकता है, आपके पर्सनल फाइल्स हो सकती हैं, आपकी जो कार्ड डिटेल्स होती हैं, बैंकिंग से रिलेटेड डाटा हो सकता है। तो कुल मिला के बात यह है कि आपके डिवाइस के अंदर जितना भी डाटा है वो कहीं ना कहीं फिर उस हैकर या फिर अटैक जो करता है phishing के जरिए उसके हाथ में चला जाता है या फिर उसको वो ले लेता है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये था कि phishing क्या होती है और इसे कैसे करते हैं ये लोग। तो अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि phishing आज का सबसे ज़्यादा किया जाने वाला साइबर क्राइम में से एक है और इससे आपको कहीं ना कहीं बचना चाहिए और इससे आप जितना बचे रहेंगे उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि phishing के ज़रिए ही आज की डेट में लाखों रुपए उड़ाए जाते हैं जो हम जैसे आम आदमी हैं उनके अकाउंट से, क्योंकि उनको इस चीज़ की जानकारी नहीं होती कि आखिर ये क्या है और वो कहीं ना कहीं इस गलती को कर बैठते हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं बताने वाला हूँ कुछ ऐसी टिप्स जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो आप इस चीज़ से बच सकते हैं कहीं ना कहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स जो सबसे पहली चीज़ है जिसका आपको ख्याल रखना है वो ये है कि किसी भी अनजान लिंक पर जिसको आप ना जानते हैं ना इसके बारे में आपने कभी सर्च किया है, उस पर आप क्लिक ना करें। आप ऐसा नहीं कर सकते कि अपने ईमेल को आप इनबॉक्स को स्टॉप कर सकते हैं कि इस पर कोई मैसेज आए ही नहीं, पर आप ऐसा ज़रूर कर सकते हैं कि आप किसी भी अनजान लिंक पर क्लिक ना करें ईमेल के अंदर, या फिर कहीं भी आप इंटरनेट पर यूज़ भी कर रहे हैं तो वहाँ पर भी किसी ऐसी लिंक पर क्लिक ना करें जिसके बारे में आपको जानकारी ना हो। तो पहला तरीका ये था। दूसरा ये है कि जो आपका पासवर्ड होता है और जो यूज़र नेम होता है वो किसी को कभी भूल कर भी गलती से ना बना बताएं, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ये आपकी कहीं ना कहीं जो पर्सनल डिटेल्स होती हैं उनको कंटेन करती हैं, वो इन सब में होती हैं। तो आपको ऐसी ये गलती कभी नहीं करनी है। आपका कितना भी कोई करीबी क्यों ना हो, आपको जो अपनी जो पासवर्ड और यूज़र नेम है उसको किसी को नहीं बताना है। अब जो तीसरी बात है वो सबसे कॉमन है और उस बात का आपको सबको ख्याल रखना है। और वो तीसरी बात ये है कि आप सब इंटरनेट यूज़ करते हैं। इंटरनेट के अंदर आप गूगल यूज़ करते हैं, गूगल के अंदर आप वेबसाइट्स को यूज़ करते हैं। तो आज के टाइम में लाखों करोड़ों वेबसाइट्स हैं जिनको आप अपनी डेली लाइफ में कहीं ना कहीं यूज़ करते हैं। तो आप जब भी कोई वेबसाइट यूज़ करें तो उसका जो यूआरएल है उसकी सिक्योरिटी को कहीं ना कहीं आपको चेक करना चाहिए कि आप जो वेबसाइट कर रहे हैं यूज़ वो सही है या गलत है या फिर ओरिजिनल है, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो फेक वेबसाइट हो। तो जो सबसे पहला तरीका है वेबसाइट के यूआरएल को चेक करने का, उसमें ये है कि आपको जो स्टार्टिंग होती है तो एच टी टी पी एस, अगर उस यूआरएल के स्टार्टिंग में H T T P P के बाद एस आता है तो वो कहीं ना कहीं सिक्योर्ड है। और दूसरा तरीका ये है कि आप उस वेबसाइट का नाम अच्छे से पढ़िए, क्योंकि जो फेक वेबसाइट्स बनाई जाती हैं उनमें कहीं ना कहीं स्पेलिंग की मिस्टेक की जाती है। स्पेलिंग को थोड़ा बहुत इधर उधर करके उनको ऐसा बनाया जाता है कि ओरिजिनल वेबसाइट से मैच करें। तो फ्रेंड्स, ये तरीके थे जिनके ज़रिए आप अपने आप को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं इस phishing से, जिसके ज़रिए लाखों करोड़ों रुपए डेली उड़ा दिए जाते हैं अकाउंट से। तो फ्रेंड्स, मैं होप करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।